इगल 70 साल तक जिन्दा रह सकती है उसके mentally strong होने की वज़ा से 40 साल के बाद में हर इगल को एक difficult decision लेना होता है पंजे सिकार करने लाइक नहीं होता है तीखी और लम्मी चौँच भी जो है वो काफी मूड जाती है और पंख भी जो है वो मोटे हो जाता है 40 साल के बाद हर इगल के पास में यह option होता है कि या तो वो मर जाए 40 साल के बाद में या फिर वो एक दर्द भरे बतलाव को accept कर ले वो दर्द भरा सामना ये है इस इगल को 150 दिन तक पाहड पर जाकर तब तक अपनी चौँच को पत्तर से मारनी है जब तक उसकी चौँच निकल कर गिरना जाए पुरानी चौँच निकल कर गिर जाती है तब नई चौँच आती है